खान मारूफ साहब।
हेलो।
जी प्यारे भाई, मोमिन है?
हाँ। अ, मैं पहले तो मोमिन थे, अब तो मोमिन नहीं हूँ। लेकिन मैं
क्यों ऐसा अभी मोमिन नहीं है? इतना अच्छा मजहब छोड़ के क्यों चले गए आप?
<chuckles> मैं जब से आप लोगों को अ, ऐसे ही लाइव स्ट्रीम सुन रहा हूँ, उसके बाद मेरे पास तो अकल है कि सारे तो वो अरब का डेज़र्ट की बालू नहीं है। इसीलिए थोड़ी बहुत सोच के फाइनली मैंने डिसाइड की 1 साल पहले कि ये मज़हब, ये islam, ये सारे धर्म, ये ऐसा सारे अ, मनुष्य ने बनाया है।
हुँ।
अ, कोई गॉड या फिर अल्लाह, भगवान किसी के पास से नहीं आया। और मेरा हिंदी कमज़ोरी है क्योंकि मैं बांग्लादेश से हूँ, अभी साउथ कोरिया में काम कर रही हूँ।
ओके, नमाज़ें पढ़ते थे पहले?
अ, <chuckles> सॉरी फॉर my language.
अच्छा, साउथ कोरिया में काम कर रही है आप, ये तो बहुत मस्त हो गया।
हैं, मैं
कभी नॉर्थ कोरिया का भी दौरा मारो।
<chuckles> नहीं, उधर तो जाना नहीं मिलता इधर से।
अच्छा, नमाज़ें पढ़ते थे पहले? बंगाली भाई।
पहले तो मैंने मैं सच्चा अ, मोमिन थे मतलब ए- एक वक़्त भी मैं जमात के अलावा अकेला कभी नहीं पढ़ रहा था। खूब कम टाइम ही थे, मैं मतलब अकेला मतलब ना मेरा नमाज़ कज़ा हो गया फिर छोड़ दिया था, ऐसा खूब कम थे।
अरे वाह! हुँ। अच्छा, मतलब इतना शिद्दत से आप फ़ॉलो कर रहे थे।
जी, जी।
ओके, तो क- अत्तहियात याद है आपको?
हाँ, तो ये तो पहले तो यह था, अभी तो भूल चुका हूँ शायद।
अच्छा, क्या आता है फिर? आयतुल कुर्सी आती है?
अ, ये पहले आती थी, अभी मालूम नहीं है, बहुत दिन हो गया है। लेकिन मेरा अ, से सूरह फ़ातिहा वो याद है शायद।
यार क्या मतलब है, सूरह फ़ातिहा तो हमारे नॉन मोमिन भाई लोग को भी पता है। आप 5 टाइम के नमाज़ी थे, कुछ अच्छा याद रहेगा ना आपको।
अ, अत्तहियातु अ, मैं एक बार कोशिश करता हूँ।
करिए।
अ, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैना अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अ, भूल चुका हूँ। <chuckles>
अस्सलामु अलैना व अला
अ, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सालिहीन अ, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह।
इबाद हाँ। व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूल। चलो भाई जो है वो ठीक है, मोमिन ही थे, 1 साल का गैप हो गया है तो तो हो सकता है कि भूल जाए।
हाँ, अब्दुहु व रसूलुहू।
अ, ज़ोहर में कितनी नमाज़ होती थी?
ज़ोहर में ए, ए, मतलब चार चार रकात फ़र्ज़ थे और पहले तो 4 रकात सुन्नत और उसके 4 रकात फ़र्ज़ के बाद चार 2 रकात सुन्नत और कभी-कभी 2 रकात और भी पढ़ता हूँ, मतलब नफ़ल हिसाब से।
हाँ। अरे वाह! एकदम चलो पास हो गए पास हो गए। तो क्या हुआ ऐसा 1 साल पहले?
<chuckles> ए, मतलब मैंने जब अ अ, क्लास अ, 6-7 से मतलब ये इस्लामिक ये सारे चीज़ मतलब किताबें या फिर वाज़ ज़्यादा सुनता था मैंने लेक्चर्स लेक्चर्स ज़्यादा सुनते थे।
हुँ।
उसके बाद थोड़ी-थोड़ी मैंने अमल करता था और वो वो बहुत मतलब दिल से इखलास के साथ हैं, शिद्दत के साथ मैंने एक अ, म- दिल से किया था और उसके बाद जानकारी बहुत धीरे-धीरे बढ़ते रही थी मेरा।
हुँ।
जब मैंने 9 और 10 स्टैंडर्ड पास किया है, उसके बाद और भी ज़्यादा बढ़ गया मेरा अ, मतलब उस टाइम से अ, फुल 5 टाइम्स अ, सलात मैंने पढ़ता था। अ, और उसके साथ मैंने एक दिन भी मतलब मेरा नींद नहीं आता कोई लेक्चर सुने बिना, मेरा नींद नहीं आती।
हुँ।
अ, इस्लामिक अ अ, लेक्चर्स अ, फिर ज़ाकिर नाइक के तो बाद में तो मैं बहुत बड़ा फैन हो हो चुका था आपकी जैसा। फिर अ, फिर जब धीरे-धीरे अ, मेरा बांग्लादेश का और भी ब- ऐसे बे- एथिस्ट है, उन लोगों का मैंने का एक वीडियो धीरे-धीरे देखने लगा।
हाँ।
देखने लगा उसके बाद समझ में आने लगा है कि या ये तो सही है।
हाँ।
जब मैंने बचपन से ये islam की कोई हिस्ट्री या फिर कुछ-कुछ अ, आयत, हदीस, रूल्स इसके बारे में जब सुना था, मैं फर्स्ट टाइम मेरा स- मन में ज़हन में ये सवाल आती थी।
हाँ।
लेकिन उस टाइम में मैंने इसका जवाब ढूँढने की कोशिश की तो मैंने सोचा कि नहीं यार ये शैतान का धोखा है, ये ब- ज़रूरत नहीं है। अल्लाह जैसे बोला है ऐसे ही है। हैं, ऐसे ही मानना पड़ेगा हम लोगों को बस सिर्फ़ फ़ॉलो करना है बस। इधर-उधर देखना नहीं है। <chuckles> सिर्फ़ स्ट्रेट जाना है, नीचे देखकर बस।
हाँ।
लेकिन जब ये सारे वीडियोज़ धीरे-धीरे आने लगा, देखने लगा हूँ और उसके बाद मेरा अ, सारे समझ आने लगा है कि या फिर कुछ तो गड़बड़ है। और पहले मैंने तो हमारा सारे मज़हब तो हनाफ़ी थे। उसके बाद मैंने अ, अहले हदीस बोलती है अ, फिर वहाबी इसका अ, जब सुना था इन लोगों का लेक्चर फिर मैंने कन्वर्ट होके उधर चली गया था और उसके बाद अ अ, ज- अहले Quran बोलती है, उन लोगों को लेक्चर सुना है और उसके बाद कन्वर्ट होके मैंने उस उस तरफ चली गए और उसके बाद कन्वर्ट होके अभी तो मेरे समझ में आ गया है कि ये सारे धर्म, ये सब कुछ फेक है, मैन मेड है। There was no God. अ, अब तो आपको लोगों का फैन बन चुका हूँ मैंने। <chuckles>
चलिए भाई के अंदर काफ़ी चेंजेस आया। पहले वो आ, मेरे ख्याल से देवबंदी या बरेलवी थे, उसके बाद वो अहले हदीस हुए, फिर उसके बाद अहले Quran हुए और उसके बाद फिर उन्होंने islam को ही टाटा बाय बाय कर दिया। बहुत अच्छा लगा यार, बांग्लादेश से भी लोग जो है वो islam छोड़ रहे हैं, हालांकि वहां भी दिमागी अपंगता ज्यादा है, लेकिन कोई अगर अपना दिमाग चलाता है, थोड़ा सा सोचता है, तो उनको बिल्कुल वाज़ेह हो जाता है कि भाई ये पागल बनाया गया है, ये मनुष्यों द्वारा जो है ये रचना की गई है इस कल्ट की, और इसमें उन्होंने अपना फायदा सोचा, मर्दों ने अपना फायदा सोचा और उस तरीके से डिजाइन किया, तो ये समझ में आ जाता है।
जी।
बस थोड़ा सा अकल की बुद्धि लगाने की जरूरत होती है, जो कि हमारे खान मारूफ भाई ने लगाया। बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन खान मारूफ साहब। खान मारूफ भाई के लिए एक एक जो है वो गुलाब का फूल भेजे ताकि
Thank you so much. मैंने मैं मैंने कई दिनों से कोशिश की थी, सोच रहा हूँ कि आपके साथ लाइव में कैसे जुड़ सकूं, मैंने ढूंढ रहा था और आपकी चैनल की लिंक मेरे को एक बहन ने दिया था, मेरी देश का एक बहन ने दिया था कि ये ये इंडिया का है, हिंदी आती है तो ये चैनल्स को फॉलो करो, बहुत अच्छा है।
ओके।
और लास्ट एक दो महीने तक मैं सिर्फ आपको वीडियो ही देख रहा हूँ, आपको और एडम सीकर भाई का अ, जो पाकिस्तान से है शायद।
हाँ। जी।
अ, ये ब- ये दो चैनल को मैंने देख रहा हूँ, तो वो मेरे को बहुत अच्छा लगता है।
हाँ।
और जब भी सारे अ, मेरे फ्री टाइम में आपकी चैनल सुने बिना अभी दो तीन महीने तक मेरी नींद नहीं आती।
अरे वाह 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 वाह, क्या बात है।
ठीक है।
भाई हमारे जो है वो दिन रात जब भी मौका मिलता है हमारी वीडियोस देख रहे हैं और इनके इल्म में इजाफा होगा वीडियोस देखने से। और जो भी बहन ने इनको हमारे चैनल का लिंक दिया है, आपको भी बहुत बहुत शुक्रिया। अ, इसी तरीके से आप सभी लोग जितने भी लोग देखते हैं, कोशिश करिए कि अपने तक इन स्ट्रीम्स को ना रखें, इन वीडियोस को ना रखें, बल्कि लोगों तक पहुंचाए। बहुत जरूरी है, जितने लोगों तक पहुंचाएंगे उतने ज्यादा लोग इस दिमागी अपंगता से बाहर निकलेंगे। और जो नॉन मोमिन हजरात इस दिमागी अपंगता में अगर घुसने की कोशिश कर रहे हैं या उनको आ, उनको तबलीग की जा रही है, उनकी माइंड कंडीशनिंग करने की कोशिश की जा रही है मुल्ला मौलवी द्वारा, मोमिन हजरात द्वारा, तो वो उस चक्कर में नहीं आएंगे। बहुत जरूरी है, अपने तक मत रखिए, सारे लोगों तक पहुंचाइए। ये बहुत जरूरी है, ये आज की तारीख की जरूरत है ये कि लोगों तक islam की हकीकत पहुंचे।
मैं मैंने एक मे, मेरा एक ला, ला, लाइफ की एक इ- थोड़ी स्टोरी शेयर करूँ कर सकता हूँ?
जी, शॉर्ट में सुनाइए, सुनेंगे हम।
है, शॉर्ट में। मैंने जब ये छो मैंने समझ में आ गया कि ये सारे फेक है, सारे झूठ है, सारे मज़हब या फिर धर्म। फिर उसके बाद मैंने मेरे फ़- फैमिली मेरा पिता गुज़र गई है अ, 10 साल, 12 साल हो चुके हैं। मेरा मॉम है और मेरा छोटा भाई है, 2 सिस्टर है बड़ा।
हुँ।
मेरे साहब को प- सबको मैंने ये सारे बोल चुका हूँ बहुत बार कि ये देखो ये-ये प्रॉब्लम है। आप अ, आपको ये आप ये विश- विश्वास करते हैं लेकिन ये सारे झूठ है। क्योंकि islam मज़हब अ, बिलीव करके उसको फ़ॉलो करके अ, अब हम अब हम इस दुनिया में चल नहीं सकते।
हाँ।
1 दिन 1 दिन भी।
हुँ।
क्योंकि जब हमको बीमार पड़ती है, साथ-साथ हम लोग अ, क्या चलती है ये फिर सारे नॉन मुस्लिम, यहूदी, क्रिश्चियन, काफ़िर उन लोगों को आविष्कार हुआ सारे मेडिसिन या फिर अ, ट्रीटमेंट का जो सिस्टम है उस- उसके पास जाती है। ठीक है? लेकिन हालाँकि islam की अ, जो अ, बताया गया है कि अ, अगर तुम कोई बीमार पड़ चुक- प- पड़ जाओ फिर ये करो, सूरा पढ़ो, फूँक मारो, पानी पियो <chuckles> तुमको शायद अ, मिल जाएगी।
हुँ।
अ, क्या बोलते हैं अ, ट्रीटमेंट हो जाएगी।
शिफ़ा मिलेगी।
हैं, शिफ़ा मिल जाएगी।
हुँ।
लेकिन एक किसी ने ये फ़ॉलो नहीं करता। जब मैं ये बात बोल- बोलता हूँ, मेरे को बोलती है तू ये हो गया, तू हो गया, तेरे ऊपर लानत है, वो है, ये है।
<laughs> लानत है।
ऐसे बोलती है सब लोग। अभी मेरा पहले मैं जब अ अ, बहुत मोमिन थे, प- 5 टाइम प्रे- न सलात पढ़ते थे।
हाँ।
मेरा सोसाइटी में, मेरा रिलेटिव्स के अंदर मेरे ब- ब- अ, क्या बोलते हैं मेरा वैल्यू बहुत ऊँचा थे। मैं पॉज़िटिव इमेज थे मेरा। अभी इतना नेगेटिव हो चुका हूँ, शायद कोई अ, चोर है ना? चोर डाकू <chuckles> उसके उसके भी उसके भी नीचे गिर गया हूँ मैं।
हाँ।
मेरा ब- इत- इज़्ज़त अभी मिट्टी में मिल चुका है। हाँ, इतना नफ़रत करती है अभी।
सिर्फ़ islam के छोड़ने पे, दिमागी अपंगता से बाहर निकलने पे।
हैं। हाँ, इतना नफ़रत करते हैं अभी। रिसेंटली एक घटना अभी तो मैं अ, प- साउथ कोरिया में प- 7-8 साल से इधर ही हूँ। काम कर रहा हूँ अ, को- कोरिया पे। फिर अभी ब- ब- मेरा देश में फैमिली से अभी ब- लड़की ढूँढ रहा है शादी के लिए। अ, बहुत ढूँढने के बाद थोड़ी देर पे थोड़ी दिन पहले शायद 2 वीक्स होगी, 2 वीक्स पहले मिल चुका था।
हाँ।
हाँ, और दोनों देखने के बाद दो दो फैमिली से ये बात भी हो चुका है, वो क्या हम भी राज़ी है, वो उस तरफ भी ओके है, हाँ है। लेकिन मेरे अ, फेसबुक से मतलब जो एथिस्ट है ना मेरा देश का पॉपुलर, उन लोगों को पेज को मैंने फ़ॉलो करके रखा है। तो उन लोगों ने मेरा अ, प- पब्लिक अ, प्रोफ़ाइल फ़ॉलो किया है माने मतलब अ, थोड़ी चेक किया है, देखा है कि ओ, मैं तो ये इन लोगों को फ़ॉलो करता हूँ। ठीक है? इसलिए उन लोगों ब- बोला है कि ये लोग तो अ, अल्लाह में बिलीव नहीं करता, हम इधर लड़की नहीं देंगे। शादी टूट चुका है मेरा। <laughs>
अच्छा, लेकिन मैं आपसे इतना कहूँगा मारूफ साहब, चलिए अभी तो आप सेफ है, साउथ कोरिया में है, लेकिन आपके चूँकि घर वालों को भी पता है, रिश्तेदारों को भी पता है और आप जैसे बताए कि मोहल्ले वालों को भी पता चल गया है, तो आप अगर अ, फिर से रिटर्न जाएँगे अपने घर तो बहुत ज़्यादा सोच समझ के अ, विचार करके आप जाइएगा ताकि आपकी जान को खतरा ना हो क्योंकि जहाँ तक मेरी नॉलेज है, बांग्लादेश अभी भी सेफ नहीं है एक्स मुस्लिमों के लिए।
जी। हाँ। हाँ। हाँ, ये भी हमें पहले उतना मैंने सोचता नहीं था। हाँ, हाँ, सेफ नहीं है। अभी सोसाइटी वालों भी जान चुके हैं, उन लोग बहुत कंट्रोवर्सी कर रहे हैं क्योंकि मैं पिछले 2-3 सालों तक कुर्बानी भी नहीं की क्योंकि हमारे पास अभी उतना एबिलिटी है कि मैं दान कर सकूँ या फिर हर हर साल में मैं कुर्बानी दे सकूँ।
हुँ।
हाँ, लेकिन मैं 2-3 साल तक नहीं दिया है।
हुँ।
इसलिए इसलिए लास्ट टाइम अभी थोड़ी अ, का एक मा- महीने पहले कुर्बानी जा चुकी है, मैंने नहीं दिया है। सो इसलिए मतलब सोसाइटी के सारे लोग रिलेटिव्स बहुत कंट्रोवर्सी कर रहा है कि ये लोग ये साथ में ऐसा ही हो गया इसीलिए कुछ नहीं कर रहा है।
हुँ।
हाँ, और फैमिली व- मतलब आगे तो आके कोई नहीं बोलता लेकिन पीछे सारे बोलती है। मैं मैं जो अ, क्लोज़ फ्रेंड्स है या फिर लोग हैं उन लोगों को मैं मेरे को बोलता है कि ऐसे-ऐसे हो रहा है, ऐसे-ऐसे सोच रहा है, बातें कर रहा है। अ, मतलब अभी मैं इस अ, लैम्प लाइट में आ गया हूँ। <chuckles> सारे नफ़रत कर दिए।
सही। बिल्कुल, तो इसी वजह से मैंने कहा कि आप बड़ा ध्यान रखना अपना और अपने जैसी कोई अ, लाइफ़ पार्टनर आपके सोच वाली आप ढूँढिएगा और उसके साथ अ, विवाह करके आप सेटल हो जाइएगा लाइफ़ में। तो बहुत-बहुत शुक्रिया मारूफ साहब आप आए, आपने अपनी स्टोरी भी सुनाई, I hope आपको थोड़ा तसल्ली मिली होगी, दिल थोड़ा हल्का हुआ होगा।
हाँ, ज़रूर। थैंक यू सो मच भाई। मैंने आपकी मैंने अ, म- मैंने मतलब सोचा नहीं कि जब अभी इंटर करूँ साथ-साथ मिल जाएगी मेरे अपनी स्ट्रीम पे ले लेगी। इसलिए आपको बहुत-बहुत धन्यवाद, शुक्रिया अदा कर रहा हूँ। और मैं अभी जो फेसबुक प्रोफ़ाइल है सारे अ, पब्लिक है और मेरी रियल आईडी है। मैं सब कुछ इधर शेयर करता हूँ, मेरा प- पर्सनल अ, सब कुछ अ, फ़ोटोज़, वीडियोज़ और उसके साथ जो चीज़ अच्छा लगती है लाइक आपकी जैसा अ, वीडियोज़ या फिर शॉर्ट्स ये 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 सब भी मैंने डायरेक्ट शेयर करती हूँ। इसकी वजह से सारे लोग देखती है, सोचती है, कमेंट्स नहीं करते लेकिन बाद में बोलती
हाँ, तो ऐसा लेकिन रिस्क ना लें आप, ऐसा रिस्क ना लें, पर्सनल आईडी से शेयर करने के बजाय। देखिए अगर आप हमेशा के लिए अगर आप बाहर सेटल हो जाते हैं, जैसे साउथ कोरिया में आप सेटल हो गए हैं अ, तो तो ठीक है कि आप अपनी रियल आईडी से भी कर सकते हैं।
हाँ।
लेकिन अगर आप वहाँ पे परमानेंटली सेटल नहीं हुए हैं और आपका आना-जाना लगा है, तो फिर इस तरीके का रिस्क लेना ये कोई सेंस नहीं बनाता है।
हाँ।
आपको शेयर करना है एक सूडो नाम के साथ, सूडो आईडी के साथ अकाउंट अपना बनाएँ और फिर उसपे से शेयर करें। ये सारे लोगों के लिए है कि आपको अननेसेसरी रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं है। सूडो आईडी बनाने का सबके पास ऑप्शन होता है।
सोशल मीडिया प्लेटफ़ॉर्म्स भी इतना तो आपको ये देता है प्राइवेसी कि अगर आप नहीं चाहते हैं तो आप अपनी आइडेंटिटी बिना सामने रखे हुए भी अपनी बात रख सकते हैं।
हाँ जी।
तो आप उस तरीके से करिए। चलिए thank you so much Maroof साहब।
अ, thank you so much Sahil भाई।
Thank you.